हलो दोस्तो मैं हूँ सत्यंद्र और स्वागत है आपका एक और ने वीडियो में दोस्तो डाइबिटीज एक ख्राणिक कंडिशन है जिसमें आपका ब्लड सुगर लेबल नॉर्मल से अधिक हो जाता है या तब होता है जब आपका सरीर इंसुलिन फॉर्म नहीं कर पाता या इंसुलिन को सही से यूज नहीं कर पाता हाला कि डाइबिटीज को पूरी तरह ठीक नहीं किया जा सकता है लेकिन हेल्दी डाइट, लाइपस्टाइल में बदलाओ और रेगलर फिजिकल अक्टिविटीज के जड़िए आप इसे एफेक्टिवली मैनेज कर सकते है दोस्तों यदि आप लो इंपक्ट फिजिकल अक्टिविटी करना चाहते हैं जो आपके बलड सुगर लेवल को कंट्रोल रख सके तो योगा आपकी पहली पसंद होना चाहिए इसके लिए डिफरेंट आसन होते हैं जिनमें सांस लेने की तकनीक के साथ साथ बॉडी मूविंट को सिंक्रोनाईज करना सामिल है डाइबिटिक एक्ससाइज या योगासन आपकी मसल्स को आराम देने, बलड सर्कुलेशन और ओर्गन के फंक्शन में सुधार करने में हेल्प करता है रेगिलर रूप से डाइबिटिस में योग करने से आपके पैंक्रियास के फंक्शन और इंसुलिन के सिक्रीशन में इंप्रूब्मिंट हो सकता है दोस्तों योगा इंसुलिन सेंसिटिविटी को भी इंप्रूव कर सकता है ये आपके cells को अधिक glucose का यूज करने में मदद कर सकता है ताकि blood sugar level balanced रहे Diabetes में सरीर के वजन में काफी changes होने लगती है ये diabetes के लक्षनों में से एक है ऐसे में healthy body weight को बनाया रखने के लिए diabetes के लिए yoga एक effective तरीका है मोटापा या overweight होना type 2 diabetes के risk factor में से एक है अधा इन risk factor से बचने के लिए diabetes के लिए yoga जरूरी है दोस्तो regular basis पर diabetes के लिए yoga practice diabetes की अनी complications जैसे कि nerve damage, kidney disease और heart disease के risk को भी कब कर सकता है तो चलिए आज के वीडियो में जानते है diabetes के लिए वो 5 best yoga जो आप diabetes में कर सकते है वरिक्षासन या tree pose या आसन एक खरे हुए पेड जैसा है tree pose आपके पैरो की मांसपेशियों, tendons और ligaments को मजबूत करने में मदद कर सकता है जैसे कि diabetes के patient को कई बार muscles वो बोन में दर्थ की सिकायत होती है ऐसे में यह yoga उनके लिए beneficial हो सकता है दोस्तो pregnant lady को यह yoga नहीं करना चाहिए और अगर करना भी है तो इस बारे में एक बार doctor से जरूर consult करें साथ ही अगर किसी की हाल में ही surgery हुई हो तो वे इस yoga को ना करें इसके अलावा किसी को अगर read, कमर या पैरो से जोड़ी कोई problem हो तो उन्हें भी यह yoga नहीं करना चाहिए धनुराशन या bow pose दोस्तो bow pose या धनुराशन डाइबिटीज के लिए एक रामबान आसन है क्योंकि यह pancreas को healthy बना सकता है इस yoga आशन का नाम धनुस मुद्रा यानि की bow pose के नाम पर रखा गया है क्योंकि इस आसन को करते समय वेक्ति का body धनुस के आकार जैसा दिखता है इससे आपकी पीट और पेट के मसल्स मजबूत हो सकती है दोस्तो इस योगा को pregnant lady को नहीं करना चाहिए इसके अलावा पेट या कमर से जूरी कोई problem रही हो या surgery हो ही हो तो इस योग को ना करने की सला दी जाती है पस्चिमोत आशन यानि की seated forward bend पस्चिमोत आशन आपकी पीट की निचले हिस्से हैंस्ट्रिंग और कुलो को stretch करता है या आपके pelvic अंगो को tone करने में भी मदद कर सकता है यह योग सरीर से extra fat को कम करने के साथ ता diabetes की complication को कम करने में भी मदद कर सकता है बता दें diabetes के patient में वजन बढ़ने का रिस्क अधिक हो जाता है ऐसे में diabetes के लिए यह योगासन काफी फाइदे मंद हो सकता है दोस्तो इस योग को भी pregnant lady को नहीं करना चाहिए साथी किसी की surgery हुई हो तो इस योग को ना करे फलकासन यानि की plank pose दोस्तो यह योगासन muscles को मजबूत करने के साथ आपकी garden और peat को भी मजबूत करने का काम करता है फलकासन आपके blood circulation को बहतर बनाने में मदद करता है और stress को कम कर सकता है साथी यह योगा digestion में सहायक हो सकता है और यह आपके posture को भी सही कर सकता है यह योग आपको relax करने वाला और मन को सांथ करने वाला आसन है जो आपके blood circulation को भेतर करने में मदद कर सकता है यह योगासन निचले हिस्सों में सूजन के risk को भी कम कर सकता है इतना ही नहीं यह hormonal balance और blood sugar level को control करने में भी helpful हो सकता है प्रेगनिंट विमन, पीट, गर्दन या कमर दर्द से सफ़र्ड या किसी भी तरह की हडियों से related disease वाले लोग इस योगाशन को ना करें दोस्तो यह सच है कि diabetes के management के लिए योग करने की अत्यदिक सलाहत दी जाती है लेकिन कुछ ऐसे पोज या आसन भी है जिनसे diabetes patient को बचना चाहिए जैसे कि सिर्षासन यानि कि head stand pose दोस्तो यह एक ऐसा आसन है जो आपके सिर में blood flow को बढ़ाता है इससे आपके सिर में blood का pressure बढ़ सकता है जिससे आपकी आँखों की छोटी blood vessels को नुकसान हो सकता है इसलिए diabetes में inversion pose से बचना चाहिए दोस्तो diabetes में चक्राशन यानि कि wheel pose जैसे योग से भी बचना चाहिए चक्राशन या wheel pose बहुत ही फुर्तीला pose है जो आपकी heart rate को बढ़ा सकता है diabetes patient में heart rate बढ़ने से heart surgery problem या stroke जैसे complication का risk बढ़ जाता है अता यदि आपको diabetes है तो आपको चक्राशन से बचना चाहिए इसके अलाबा diabetes में आपको pinch major asan यानि कि peacock feather stand pool से भी बचना चाहिए pinch major asan या more के punk जैसे मुद्रावाला या भी inverted asan है जिससे diabetes patient को बचना चाहिए या आपके सिर में blood circulation को बढ़ा सकता है और छोटी blood vessels को नुकसान पहुँचा सकता है दोस्तों कोई भी आसन करने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें दोस्तों उमीद करता हूँ इस वीडियो में दी कई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों ऐसे informative और knowledgeable वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करना न भूले और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइगन को जरूर प्रेस कर दे